User 1, Memory 0, Systolic Pressure is 112, Diastolic Pressure is 79, Pulse Rate is 81, According to the World Health Organization Standard, Your Blood Pressure Level is Normal. ब्लेट प्रेशर की मसीन हैं, बहुत ही आसान तरीके से आप इसको इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, घर में रहकर के आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूत नहीं है, बीपी अगर आपके घर में बुजुर्ग हैं और कोई भी हो आपको नापते रहना चाहिए, क्योंकि आपको घर में रहना जरूरी है इसका लिंक जो है मैं आपको description पे दे दूँगा वहां से जाकर करके आप flip card Amazon से आप purchase कर सकते हैं बहुत ही अच्छा product है और हम देखते हैं इसके अंदर क्या क्या चीज़ें आते हैं बहुत ही बीपी कितना है डबलू एच्छा कितना होना चाहिए सारा information आपको बता के देगा और उसके बाद जो है बहुत आसान हो जाता है इसको यूज करने के लिए और ये आपको सारा instruction दे करके रखा है कैसे आपको इस्तेमाल करना है आगे हमने वीडियो में भी बता करके रखा है किस तरीके से इसको यूज करना है सारा detail practical करके दे रखा है ठीक है उसके बाद यहाँ पर model number वगरे सारा चीज mention करके दे रखा है प्रा पटात से जल्दी से और देखते हैं इस तरीके से ये आपके पास जो है ये carry bag आता है बहुत ही मजबूत carry bag है ये और मैं इसको side में ही रखता हूँ अभी और ये आपके पास ये carry bag आता है बहुत ही अच्छा quality इसका carry bag का आप ये carry करके ले जा सकते हैं कहीं पर भी और किसी का बीपी अकर आपको नापना है तो एक कैरी बैग ले करके आप जा सकते हैं और सबसे पहला जो पाउच इसमें निकलता है इसमें देख लेते हैं क्या है यह आपको जो है कफ मिल जाता है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का एक्चुली कफ है मैं बाकी बीपी इंस्कुमेंट इसको फसाना है मैं यूनिट जो होता है वो अभी हम देखेंगे इसमें और इसके साथ साथ इसमें जो है चार बैटरी आपको मिल जाएंगे यह इस तरीके से सेल हैं यह चार जो घड़ी में लगते हैं वही वाले हैं यह भी आपको जो है इसी के साथ मिल जाता है और अब ह ठीक है तो ये warranty card आपको मिल जाता है इसके अलावा ये user manual है निसको मेड़ यहां पर लिखा हुआ है सारा चीज इसमें mention करके रखा हुआ है आपको कहीं पर भी कोई भी परिसानी नहीं आएगा आपको इस्तेमाल कैसे करना है इसको इसमें क्या क्या चीजें हैं तो ये सारा च आसान तरीकी से इसमें सारी चीजें बता करके रखा है कुछ error वगरे अगर machine में आता है तो कब और क्यों आएगा उसको कैसे solve करना है उसके बारे में सारी जानकारी आपको ये manual के अंदर दे रखने हैं तो ये आप आसानी से घर में पढ़कर भी आप इसको समझ सकते हैं आ बहुत बड़ा display यहां पर दे रखा है और उसके बाद यहां पर systolic, diastolic और pulse rate और इनकी unit इधर दे रखे हैं और इस तरीकी से जो है ये बहुत ही आसानी हो जाता है आपको समझने के लिए on off का बटन दे रखा है memory आप यहां से चेक कर सकते हैं जो पिछला आपने चेक किया था BP उसका भी आपको यह बता करके दे देगा उसके बाद जो है बाजू में देखेंगे तो यह जो हमारा air pipe है वो यहां पर जाकर कि यहां पर आसानी से यह इस तरीके से फंस जाता है यह बहुत ही आसानी से अभी हम इसको निकाल देते हैं जब यूच करेंगे तब जो है आपको कुछ भी यहां पर पढ़ने की जरूरत नहीं पढ़ती है यह सारा कुछ आपको बता करके देता है सबसे बड़ी खासियत और यह USB केबल जो हमारे पास आता है इसके साथ ही यहां पर USB केबल आपको दे रखे हैं यह USB केबल यह भी बहुत ही अच्छा क्वालिटी का यह आप यहाँ पर लगा सकते हैं और इसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं तो यह बहुत अच्छी चीज है जो बाकी इंस्टुमेंट में बीप इंस्टुमेंट में नहीं मिलता है इसमें आपको यह मिल जाता है तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे और उसके बाद जो है यह खीच करके इसको उपन कर देंगे तो यहां पर मैं अल्रेडी बैटरी लगा करके रखा है मेरे पास बैटरी रखे थे इनको मैंने ओपन नहीं किया है जो बैटरी सांख में आया है तो इस तरीके से जो है आपको लगा करके यहां पर बैटरी रखना है इसका प्लस माइनस का डीके तो इस बात का पर अच्छे तरीके से यहां पर आपको बैट्री को मसा देना है दो पाद आ ऊपको एक कवर लगा देंगे तो अब यह हमारा मसीन तयार हो चुका है ठीक है तो इस तरीके से हमारा मसीन तयार हो गया है अब डेटेल में जो है इसको हम देख लेते हैं अब ये हमारे पास जैसे ही आप इसको start करेंगे यहां पर लगा करके इस तरीके से आप इसको लगा देंगे और start बटन जब आप दबाएंगे जैसे मैं memory अगर दबाता हूँ जैसे मैं पहले ही इसमें लेकर कर रखा है देख रहे हैं आप यह सारा चीज आपको बता करके देता है किसी चीज को आपको समझने की जरूवत नहीं है और बड़ा डिस्प्ले है यहां पर और हम देखेंगे आगे कि इसमें जो है नॉर्मल डेंज आपको इसक्रीन पर दिखाई दे रहा होगा नॉर्मल डेंज कहां से की सलाह लें जाकर के मिलें उन से और डॉक्टर की सलाह के बगर कोई भी मेडिसन बगरें इस्तिमाल ना करें डॉक्टर से जरूर मिलें जो सलाह आपको दिया जाता है वहाँ से वही चीज़ आपको follow करना है तो आप अपने स्वास्त का ख्याल रखें और आगे हम देखते हैं कि इसके द्वारा बीपी कैसे नापेंगे और किस तरीके से नापा जाता है क्या क्या सावधानी बहुत आसान तरीके से आपको समझा करके देता हूँ तो दोस्तों अब जो है हम इसमें ये हमारे पास रेडी है बीपी नापने के लिए हम तयार हैं तो सबसे पहले आपको सावधानी रखना है कुछ चोटी-चोटी सावधानिया है सबसे पहले आपको रिलेक्स होना है और आपको चेर में बैठना है और आपके पैर बिल्कुल सीधे जमीन से टच होना चाहिए और एक दूसरे ग्रूपर पैरों को नहीं रखना है और रिल यहां से इस तरीके से जो आपका middle finger है उसके सिधाई में जो आपको इसको रखना है तो इस तरीके से यहां से यह इस तरीके से रहेगा तो अभी हम बांद करके detail में दिखाएंगे और यह हमारा ready है और इसको हमने यहां पर लगा दिया है उसके बाद हमें केवल कफ को लगा कर और उसके बाद यह आपको देखना है कि यह आपका इस तरीके से सिधाई में रहना चाहिए तो इस तरीके से आपको यहाँ पर लगा लेना है और यहाँ पर ध्यान रहना है कि यह जो एलबो है उसका जो है यहाँ पर नाप करके देखना है इतना जो है आपको छोड़ना है ग गैप में यहां पर आप लगा करके देख भी सकते हैं तो इस तरीके से आप ये देखिए इस तरीके से ये सिधाई में जाएगा और उसके बाद कफ को जो है आपको इस तरीके से हलके से आपको लगा देना है इस तरीके से जब आप कफ को लगाएंगे और यहां पर उंगली वाला बटन जो यहां पर दे रखा है इसको जो है आपको प्रेस कर देना है और ध्यान रहे इस समय जो है आपको बात नहीं करना है और ना तो वियर वियर बार फॉब computer you कि तो तो बलूड प्रेशर लेवल इस नॉर्मल तो सबसे बड़ी खासियत इसकी यही है कि यह आपको । डिटेल में इंफोमेशन बता करके देता है आपको डिस्प्लिय में देखने की जरूरत भी नहीं होती है और में आपको जुँ है बता करके देता है तो और ज्यादा आसान हो जाता है आपको समझने के लिए